Hello friends, यदि आप उनमें से हो जिनको बिल्कुल बेसिक से जीरो लेवल से मैथ पढ़ना है तो आपको बता दूं आप बिल्कुल सही जगह पर आए हो। हमारा यकीन मानिए दोस्तों, प्लीज़ वीडियो के अंत तक आप हमारे साथ बने रहिए। हम आपको गारंटी देते हैं आपको हर एक छोटा से छोटा कंसेप्ट बिल्कुल बारीकी से समझाया जाएगा और आज के बाद आप कभी नहीं भूल पाओगे। तो friends, math reasoning GK के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे profit and loss, time and work, mixture and alligation, ratio and proportion के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्हीं पर बेस्ड क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बिना वक्त खराब किए आइए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है एक व्यक्ति ने 2.5% के नुकसान पर एक टेप रिकॉर्डर बेच दिया। यदि वह इसे 8000 रुपये ज़्यादा में बेचता तो उसे 7.5% का लाभ होता। वह उसे कितने मूल्य में बेचे कि 12.5% का लाभ हो। तो देखिए फ्रेंड, जब कभी भी हमको ऐसे दे रखा हो एक ही वस्तु को दो अलग अलग सेलिंग प्राइस पे बेचा जा रहा है और हमें उनके सेलिंग प्राइस के बीच का डिफरेंस दे रखा है और प्रॉफिट और लॉस की वैल्यू दे रखी हो, तो उस केस में उस वस्तु का क्रय मूल्य हो जाता है, यानी कॉस्ट प्राइस यानी C P is equal to S two minus S one divide by X two minus X one multiply by hundred, जहाँ पर एस टू है दूसरी सेलिंग प्राइस यानी दूसरा विक्रय मूल्य, एस वन है पहला विक्रय मूल्य, एक्स टू है दूसरे विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट और लॉस, और एक्स वन है पहले विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट और लॉस, और सी पी है वस्तु का क्रय मूल्य। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमको दे रखा है दोनों विक्रय मूल्य के बीच का अंतर आठ हज़ार, यानी वो कह रहा है कि आठ हज़ार रुपये ज़्यादा में बेचता तो उसको सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का लाभ होता। तो यहाँ पे टेप रिकॉर्डर का क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, S two minus S one दे रखा है एट थाउजेंड और एक्स टू कितना दे रखा है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, यानी दूसरा वैल्यू कितनी दे रखी है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का प्रॉफिट। तो यदि प्रॉफिट हो रहा है तो हमको इसको प्लस में लिखना फ्रेंड, तो एक्स टू कितना हो जाएगा seven point five minus X one कितना दे रखा है टू पॉइंट फाइव परसेंट का नुकसान यानी लॉस हो रहा है, तो इसको माइनस में लिखेंगे तो एक्स वन हो गया माइनस का टू पॉइंट फाइव, इसको ब्रैकेट में लिख देंगे और मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड का। अब अगेन देखिए C P is equal to क्या हो गया eight thousand multiply by hundred, divide में क्या जाएगा देखो दोस्तों, माइनस और माइनस प्लस हो गए, seven point five plus two point five हो गया टेन, और जीरो से यह जीरो कैंसिल हो गया तो कितना C P is equal to हो गया eight thousand multiply by ten, ये किसके बराबर हो जाएगा दोस्तों अस्सी हज़ार यानी एटी थाउजेंड के बराबर हो जाएगा। अर्थात हमारे टेप रिकॉर्डर का कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य कितना है एटी थाउजेंड। अब ये कह रहा है कि कितने मूल्य पर बेचे कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का लाभ हो, यानी हमको इसका विक्रय मूल्य निकालना है। तो फ्रेंड विक्रय मूल्य निकालने के लिए दो तरीके हैं, वो इस प्रकार है। देखिए यदि एस पी हमको निकालना है तो एस पी बराबर होगा C P multiply by hundred plus minus X divide by hundred. एक तो ये है, दूसरा है दोस्तों S P is equal to C P bracket one plus X. तो यहाँ देखिए दोस्तों इन दोनों में डिफरेंस ये है, यदि हमको प्रॉफिट और लॉस परसेंटेज में दे रखा है तब हमको ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है, और यदि हमें परसेंटेज वैल्यू नहीं दे रखी है और प्रॉफिट और लॉस की फ्रैक्शन वैल्यू यानी भिन्न संख्या के रूप में दे रखा है तब हमको ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। सिंपली ये है दोस्तों कि यदि आपको लगे कि परसेंटेज के अंदर कैलकुलेशन करना आसान दिख रहा है तो ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है, और जब लगे कि परसेंटेज में थोड़ी कॉम्प्लिकेशन हो रही है यानी थोड़ा कैलकुलेशन टफ बन रही है तब हमको ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। तो यहाँ पर देखिए हमको दे रखा है 12.5% का प्रॉफिट। तो देखिए दोस्तों 12.5% दे रखा है, अगर इस फॉर्मूले से करेंगे थोड़ी कैलकुलेशन लंबी होगी, तो मैं आपको इजी तरीके से करना सिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों आप मानिए कि जैसे 10% होता है तो 10% को हम क्या लिखते हैं फ्रेंड, 10 डिवाइड बाई 100, यानी इसकी फ्रैक्शन वैल्यू यानी भिन्न संख्या क्या होगी वन बाई टेन। ठीक इसी प्रकार दोस्तों 25% का क्या होता है, पच्चीस बटा सौ लिखते हैं इसको। अभी आगे देखिए फर्दर 25 का इसमें एक बार भाग जा रहा है, इसमें चार बार जा रहा है, यानी 25% की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होगी वन बाई फोर, यानी भिन्न संख्या 25 की एक बटा चार हो गई। अब देखिए दोस्तों जब हमको ऐसे और भी डेटा है जैसे 20% है तो 20% को क्या लिखते हैं 20 डिवाइड बाई हंड्रेड, ये कितना हो गया 20 का वन बाई एक बार गया, यहाँ पे पाँच बार भाग गया, कितना हो गया वन बाई फाइव, यानी ट्वेंटी की फ्रैक्शन वैल्यू यानी भिन्न संख्या कितनी हो गई एक बटा पाँच। अब देखिए दोस्तों यदि मुझे थर्टी परसेंट निकालना हो तो मुझे पता है कि टेन परसेंट की भिन्न संख्या कितनी है एक बटा दस, तो थर्टी परसेंट क्या होगा तीन से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो थर्टी परसेंट की भिन्न संख्या कितनी हो जाएगी थ्री बाई टेन। इसी प्रकार दोस्तों ट्वेंटी से अगर मुझे फोर्टी जाना है और मुझे ट्वेंटी का पता है वन बाई फाइव है तो फोर्टी का क्या देगा ट्वेंटी का डबल होता है, यानी भिन्न संख्या को डबल कर दूंगा तो वन बाई फाइव को दो से मल्टीप्लाई करूंगा तो फोर्टी परसेंट की भिन्न संख्या कितनी हो जाएगी दो बटा पाँच। इसी प्रकार दोस्तों यदि मुझे निकालना हो पाँच परसेंट का तो पाँच परसेंट हमको पता है दस का आधा होता है, यानी दस की जो फ्रैक्शन वैल्यू है उसको मैं आधा कर दूंगा यानी दो का भाग दे दूंगा तो मुझे पाँच की फ्रैक्शन वैल्यू मिल जाएगी। तो फाइव परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या हो जाएगी वन बाई टेन को दो से भाग दूंगा तो मेरा कितना मिल जाएगा वन बाई ट्वेंटी। इसी प्रकार हम आगे इस कंसेप्ट को यूज कर सकते हैं। यहाँ पर हमको दे रखा है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, तो हमको पता है दोस्तों पच्चीस परसेंट को आधा करने पर ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट मिलता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी है वन बाई फोर है, तो वन बाई फोर में दो का भाग दूंगा तो कितना हो जाएगा वन बाई एट, यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी वन बाई एट। तो इसको मैं इस फॉर्मूले में यूज करूंगा, देखते हैं फॉर्मूला मेरा क्या है, S P is equal to C P bracket one plus x. तो एक्स मैंने अभी कितना निकाला, फ्रैक्शन वैल्यू 12.5 की वन बाई एट। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों लाभ हो रहा है इसलिए मैंने यहाँ पे प्लस का साइन यूज किया है, ठीक है। तो एस पी कितना यानी सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा मेरा, सी पी अभी मैंने कैलकुलेट किया था, आया था मेरा eighty thousand multiply by one plus one by eight. अब इसको फर्दर कैलकुलेट करने पर क्या होगा, एस पी बराबर eighty thousand multiply by one plus one by eight कितना हो जाएगा दोस्तों, एट एल सी एम हो जाएगा, एट वन जा एट, एट प्लस वन नाइन हो जाएगा, यानी नाइन बाई एट आएगा इसका सॉल्यूशन। एस पी बराबर कितना हो जाएगा, eighty thousand multiply by nine by eight, और एट का इसमें कितनी बार भाग गया दोस्तों, टेन थाउजेंड टाइम्स। तो यानी एस पी बराबर क्या होगा, ten thousand multiply by nine कितना हो जाएगा, नाइन्टी थाउजेंड। अर्थात मेरा टेप रिकॉर्डर का विक्रय मूल्य कितना होना चाहिए, नब्बे हज़ार, ताकि मुझे बारह पॉइंट पाँच परसेंट का लाभ हो। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी, हमें नाइन्टी थाउजेंड रुपये में उस टेप रिकॉर्डर को बेचना होगा ताकि हमको ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का लाभ हो। इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको खुद से सॉल्व करना है, जो अभी सॉल्व किए गए क्वेश्चन के जैसा ही है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आपको किसी भी प्रकार क्वेश्चन सोल्व करने में दिक्कत आ रही हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड। ये क्वेश्चन कह रहा है एक वस्तु को 450 में बेचने पर 25% की हानि होती है, उसे किस मूल्य पर बेचा जाए ताकि 50% का लाभ हो। देखिए फ्रेंड, किसी वस्तु के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के बीच में रिलेशन होता है, C P divide by hundred is equal to S P divide by hundred plus minus X. तो देखिए दोस्तों, सी पी का मतलब होता है कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य, एस पी का मतलब है सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य, और एक्स यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस को डिनोट कर रहा है। यदि प्रॉफिट हो रहा है तो प्लस साइन लेना है और लॉस हो रहा है तो माइनस साइन लेना। तो देखिए फ्रेंड, यदि किसी वस्तु को दो अलग अलग सेलिंग प्राइस या विक्रय मूल्य पर बेचा जाता है तो दोस्तों दोनों ही स्थितियों में क्रय मूल्य तो वस्तु का सेम रहेगा, यानी मैं कह सकता हूं कि जो सी पी बाई हंड्रेड है वो मेरा कांस्टेंट रहेगा, चाहे फिर सेलिंग प्राइस फर्स्ट हो और एक्स वन उसके ऊपर प्रॉफिट या लॉस हो रहा हो, या फिर अगर सेलिंग प्राइस टू यानी दूसरी पे बेचा जा रहा है तो उस केस में भी कितना होगा, S P two divide by hundred plus minus X two. तो ये देखिए दोस्तों, जब एक ही वस्तु को अलग-अलग विक्रय मूल्य पे बेचा जाता है तो ये एक प्रकार की एक जनरल इक्वेशन निकल के आती है। इसको आप अच्छे से याद रखो, जब भी अलग-अलग विक्रय मूल्य की बात हो तो कैलकुलेशन में ये काफ़ी हेल्प होती है इसमें। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे कह रहा है कि पहले 450 में बेचता है और 25% की हानि होती है।
अब कह रहा है कि किस मूल्य पर बेचा जाए कि इसको 50% का लाभ हो। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सीपी के बारे में तो कोई बात कर ही नहीं रहा है, इसको सिर्फ सेलिंग प्राइस से मतलब है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इन दोनों को साथ में ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पहली सेलिंग प्राइस कितनी दे रखी है 450, तो मैं ये लिख दूंगा 450 डिवाइड बाई क्या हो जाएगा दोस्तों 100 प्लस माइनस एक्स वन। तो यहाँ देखिए 450 पे कितनी 25% की हानि हो रही है, यानी मैं माइनस में लूँगा, एक्स वन कितना आया मेरा 25%। आगे क्या होगा दोस्तों, एस पी टू यानी सेकंड विक्रय मूल्य ये पूछ रहा है हमको, यहाँ दिया हुआ नहीं है, तो उसको मैं एज it is लिख दूंगा एस पी टू यानी सेकंड विक्रय मूल्य, और नीचे क्या हो जाएगा hundred plus minus X two. तो एक्स टू यहाँ पे कितना बोल रहा है 50% का लाभ होना है, यानी लाभ होगा तो प्लस लूंगा और एक्स टू कितना दे रखा है 50। तो ये देखिए दोस्तों नीचे इधर क्या हो जाएगा 150 हो जाएगा, इधर क्या हो गया 450 डिवाइड बाई 75 बराबर एस, एस पी टू को मैं एस टू लिख देता हूँ डिवाइड बाई 150। अब देखिए दोस्तों ये 150 इधर क्रॉस मल्टीप्लाई में हो जाएगा तो क्या हो जाएगा मेरा एस टू बराबर 150 मल्टीप्लाई बाई 450 डिवाइड बाई 75। फर्दर देखिए दोस्तों 75 का एक बार भाग गया, 150 में कितनी बार गया दो बार, 450 और 2 को जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा एस टू कितना आ जाएगा दोस्तों 900। यानी मैं ये कह सकता हूँ कि उस वस्तु को 900 रुपये में बेचा जाए तब उसको 50% का लाभ होगा, अर्थात हमारा ऑप्शन बी राइट होगा। यहाँ पे उस वस्तु को 900 रुपये में बेचना पड़ेगा 50% के लाभ के लिए। इस क्वेश्चन का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको खुद से ही सोल्व करना है, अभी किए गए क्वेश्चन के जैसा ही है ये। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही हो क्वेश्चन को सॉल्व करने में तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन कह रहा है ए प्लस बी और बी प्लस सी किसी काम को क्रमशः 10 और 12 दिन में कर सकते हैं। यदि ए बी और सी क्रमशः 4 दिन, 6 दिन, 15 दिन काम करके उस कार्य को पूरा करते हैं तो सी उसी काम को कितने दिन में करेगा। तो देखिए फ्रेंड, इस टाइप के क्वेश्चन को दो मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ दोनों मेथड से हल करना सिखाऊंगा। सबसे पहला मेथड देखते हैं। यहाँ कह रहा है कि ए प्लस बी कितने दिन में कर रहा है दोस्तों, वो कर रहा है 10 दिन में, और बी प्लस सी कितने दिन में कर रहा है फ्रेंड, वो कर रहा है 12 दिन में। अब देखिए दोस्तों 10 और 12 का एलसीएम ले लीजिए। 10 और 12 का एलसीएम हुआ दोस्तों 60। तो देखिए दोस्तों एलसीएम लेने का मतलब है कि जो काम दिया गया उसको हमने एलसीएम के बराबर यूनिट में डिवाइड कर दिया, यानी मैंने उस काम को 60 यूनिट के अंदर डिवाइड कर दिया। ये 60 यूनिट कुछ भी हो सकती है, जैसे 60 टेबल बनाना हो गया, 60 कुर्सी बनाना हो गया, 60 डस्टर बनाना हो गया। तो जैसे यहाँ पे कह रहा है कि ए प्लस बी दस दिन में कितना यूनिट काम कर रहे हैं, साठ यूनिट, तो एक दिन में कितना करेंगे दोस्तों, साठ में दस का भाग दिया कितना आ गया मेरा छः। इसी प्रकार बी प्लस सी बारह दिन में साठ यूनिट काम करे तो एक दिन में कितना करेंगे, साठ बटा बारह यानी पाँच यूनिट। तो ये छः और पाँच इनकी एक दिन की कार्य करने की क्षमता हो गई। ए प्लस बी की क्षमता हो गई छः यूनिट काम करना और बी प्लस सी की एक दिन की क्षमता हो गई पाँच यूनिट काम करना। तो इसको भी आप याद रखिए। आगे फर्दर कैलकुलेशन करते हैं फ्रेंड। आगे कह रहा है कि ए कितने दिन काम कर रहा है, चार दिन कर रहा है, बी कितने दिन कर रहा है, छः दिन कर रहा है और सी कितने दिन कर रहा है, पंद्रह दिन। तो यहाँ देखिए दोस्तों एक दिन की क्षमता इनकी कभी चेंज नहीं होती है, तो हमें ए प्लस बी की पता और बी प्लस सी की पता है। तो क्या करते हैं कि चार दिन बी को ए के साथ काम करवा देते हैं और पीछे कितना बचता है, छः माइनस चार दो दिन, दो दिन में इसको सी के साथ काम करवा लेता हूँ। तो चार दिन ए प्लस बी काम करेंगे तो वो क्या लिख दिया, four multiply by A plus B. ये ए प्लस बी क्या है, इनकी एक दिन की क्षमता है। इसी प्रकार पीछे यहाँ पे कितने बच गए दोस्तों, दो बच गए। तो दो दिन वो किसके साथ काम करेंगे, बी और सी मिलके काम करेंगे। तो जब पंद्रह में से दो दिन इधर आ गए सी के, तो पीछे कितने बच गए दोस्तों, पंद्रह माइनस दो यानी तेरह, यानी सी फिर तेरह दिन अकेले काम करता है। तो देखिए ए प्लस बी मिलके चार दिन में कितने यूनिट काम करेंगे, एक दिन में करते हैं छः यूनिट, अभी हमने कैलकुलेट किया है। तो एक दिन में छः यूनिट काम करते हैं तो चार दिन में कितना हो जाएगा, चार इंटू छः यानी ट्वेंटी फोर यूनिट। इसी प्रकार दोस्तों दो दिन में कितना करेंगे, बी प्लस सी एक दिन में करते हैं पाँच यूनिट काम, तो दो दिन में करेंगे दो इंटू पाँच बराबर दस यूनिट। तो देखिए दोस्तों इन्होंने आपस में मिलके कितना काम कर दिया, चौबीस और दस यानी चौंतीस यूनिट काम कर दिया। टोटल यूनिट कितनी थी दोस्तों, साठ थी, तो साठ में से चौंतीस गए दोस्तों, कितना बच गया, छब्बीस यूनिट काम बच गया। यानी दोस्तों छब्बीस यूनिट काम तेरह दिन में सी अकेला करता है। जब तेरह दिन में छब्बीस यूनिट काम करता है तो एक दिन में कितना करेगा दोस्तों, छब्बीस बटा तेरह यानी दो यूनिट। यानी सी की काम करने की क्षमता कितनी होगी, एक दिन में सी कितना यूनिट काम करेगा, दो यूनिट। तो देखिए दोस्तों यहाँ से हमको सी की एक दिन की क्षमता पता चल गई। अब देखिए दोस्तों सी यदि एक दिन में दो यूनिट काम कर रहा है और टोटल यूनिट कितना कार्य है दोस्तों साठ है, तो सी उस साठ यूनिट को करने में कितना दिन लगेगा, एक दिन में दो लगाता तो साठ यूनिट करने में कितना लगेगा, साठ बटा दो बराबर तीस। यानी सी उस काम को कितने दिन में कंप्लीट करेगा फ्रेंड, थर्टी डेज में। तो हमारे यहाँ पे ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, सी को उस काम को करने में तीस दिन लगेंगे। ये तो हो गया दोस्तों पहला मेथड। सेकंड मेथड मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए दोस्तों कि सी उस काम को एक्स दिन में करता है तो एक दिन में कितना करेगा, वन बाई एक्स। इसी प्रकार दोस्तों मान लिया कि ए प्लस बी दस दिन में काम कर रहा है तो ए प्लस बी उस काम को एक दिन में कितना करेंगे, वन बाई टेन, और बी प्लस सी उस काम का एक दिन में कितना करेंगे, वन बाई ट्वेल्व। अब देखिए दोस्तों हमें यहाँ दे रहा है कि ए कितने दिन काम कर रहा है, चार दिन कर रहा है, बी कितने दिन कर रहा है, छः दिन कर रहा है, और सी कर रहा है पंद्रह दिन। तो देखिए चार दिन ए प्लस बी साथ में काम कर लेंगे और दो दिन जो पीछे बचेंगे वो बी प्लस सी साथ में काम कर देंगे, यानी ए प्लस बी साथ में चार दिन काम कर रहे हैं और बी प्लस सी साथ में दो दिन काम कर रहे हैं। तो पंद्रह में से दो गए, सी अकेला कितने दिन काम करेगा, तेरह दिन काम करेगा। यहाँ तक ठीक है दोस्तों। तो अब आगे देखिए, आगे कह रहे हैं कि ए प्लस बी चार दिन काम करते हैं, ये एक दिन में कितना कर रहे हैं, वन बाई टेन, तो चार दिन में कितना करेंगे, चार से गुणा, प्लस बी प्लस सी एक दिन में कितना करते हैं, वन बाई ट्वेल्व, और साथ में कितने दिन काम कर रहे हैं, दो दिन, तो कितना होगा दो into one by twelve, plus हमें पता है कि सी एक दिन में कितना काम करता है, वन बाई एक्स, हमने मान लिया कि उस काम को वो एक्स दिन में पूरा करता है, तो एक दिन का कितना हो गया वन बाई एक्स, और अकेला कितने दिन काम कर रहा है वो पंद्रह में से दो घटाए थे तब कितना आया था, तेरह आया था, तो one by x multiply by thirteen हो गया। अब आगे देखिए दोस्तों ये कितना हो गया, एक बटा दस इंटू चार कितना हो गया, चार बटा दस प्लस ये हो गया दोस्तों एक बटा छः प्लस ये कितना हो गया दोस्तों तेरह बटा एक्स, और ये पूरा काम किसके बराबर होगा दोस्तों, एक के बराबर, क्योंकि पूरा काम तो एक ही है दोस्तों, तो एक के बराबर ये हो गया। अब आगे देखिए दोस्तों इनका एलसीएम कितना आ जाएगा, सिक्सटी एक्स, ठीक है दोस्तों, सिक्सटी एक्स इनका एलसीएम आ गया। तो ऊपर देखिए दस का इसमें कितना भाग गया, छः बार इतना हो गया ट्वेंटी फोर एक्स हो गया ऊपर, प्लस यहाँ पे हो गया दोस्तों दस एक्स प्लस यहाँ हो गया दोस्तों सात सौ अस्सी बराबर कितना हो गया साठ एक्स। अब देखिए चौबीस और दस कितना चौंतीस एक्स हो गया दोस्तों, चौंतीस एक्स उधर जाएंगे कितना हो गया साठ एक्स माइनस चौंतीस एक्स, ये साठ एक्स है दोस्तों, माइनस चौंतीस एक्स बराबर कितना हो गया दोस्तों सात सौ अस्सी। तो अब देखिए दोस्तों साठ एक्स में से चौंतीस एक्स गए, कितने बच गए छब्बीस एक्स बराबर हो गया दोस्तों, वो कितना हो गया सात सौ अस्सी। अब देखिए दोस्तों एक्स बराबर कितना हो जाएगा seven eight zero divide by twenty four. जब इसको डिवाइड करेंगे फ्रेंड तो एक्स बराबर मेरा कितना आ जाएगा थर्टी, यानी सी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा तीस दिन में। तो हमारा ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, सी उस काम को अकेले तीस दिन में कंप्लीट करेगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा दोनों मेथड से। आपको जो मेथड अच्छा लगे उस मेथड से आप इस क्वेश्चन को सोल्व करें। इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको खुद से सोल्व करना है, जो अभी सोल्व किए गए क्वेश्चन के जैसा ही है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आपको किसी भी प्रकार की क्वेश्चन सोल्व करने में दिक्कत आ रही हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
ये क्वेश्चन कह रहा है सात सौ उनतीस लीटर दूध तथा पानी के मिश्रण में दूध का पानी से अनुपात सात अनुपात दो है। एक ऐसा मिश्रण जिसमें दूध तथा पानी का अनुपात सात अनुपात तीन हो प्राप्त करने के लिए उपरोक्त मिश्रण में मिलाए जाने वाले पानी की मात्रा होगी। फ्रेंड ये एक mixture and alligation का क्वेश्चन है। फ्रेंड इसके तहत क्या होता है कि नहीं दो मिक्सचर को आपस में मिला के तीसरा रिजल्टेंट मिक्सचर तैयार किया जाता है और उसके ऊपर कुछ कैलकुलेशन की जाती है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए ALLIGATION रूल लगाया जाता है दोस्तों, जिसके अंदर क्या होता है हमें किसी एक कंटेंट को रेफरेंस मान के फिर कैलकुलेशन करनी होती है। ये सब कैलकुलेशन कैसे होती है, क्या ALLIGATION रूल होता है दोस्तों, वो मैं अभी आपको समझाऊंगा। देखिए दोस्तों, जब इस प्रकार का मिक्सर हो कि पहले मिक्सर के अंदर कोई कंटेंट और पानी हो और दूसरा मिक्सर है उसके अंदर ओनली पानी हो, तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए क्या होता है कि जो पहला मिक्सर है उसके अंदर पानी के अलावा जो दूसरा कंटेंट है उसको रेफरेंस मान के फिर ALLIGATION रूल लगाया जाता है। तो यहाँ देखिए दोस्तों, पहला मान लिया मैंने मिक्सर कितना है, एम वन है जो दूध और पानी का है, और दूसरा मिक्सर यहाँ पे क्या वाटर है जो मिक्स किया जा रहा है, तो उसको मैं मान लेता हूँ डब्ल्यू। मान लिया दोस्तों कि हमने उसके अंदर एक्स लीटर वाटर मिलाया है। आगे देखिए दोस्तों, ALLIGATION रूल लगाते वक्त क्या करते हैं, यहाँ पे एम वन के नीचे जिसको रेफरेंस माना उसका पार्ट लिख दो उस मिक्सर के अंदर कितना है, और जो दूसरा मिक्सर है उसके अंदर उस रेफरेंस वाले कंटेंट का कितना पार्ट है वो लिख दो। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे पहले मिक्सर में अनुपात कितना दिया हुआ, सात अनुपात दो। इसका मतलब है कि टोटल भाग कितने हैं, सेवन प्लस टू यानी नाइन, नाइन भाग में से सात भाग दूध है और दो भाग क्या पानी है, यानी सेवन बाई नाइन तो हो गया दूध और टू बाई नाइन हो गया पानी। यही दोस्तों अनुपात का बेसिक कंसेप्ट होता है, बेसिक मतलब होता है। इसी प्रकार जो रिजल्टेंट मिश्रण मिला है उसके अंदर सात अनुपात तीन का अनुपात है, तो इसके अंदर क्या होगा कि टोटल भाग है सेवन प्लस थ्री यानी दस, दस में से सात भाग दूध है और तीन भाग क्या है पानी, यानी सेवन बाई टेन पार्ट है दूध और थ्री बाई टेन पार्ट है पानी। तो अब देखिए दोस्तों ALLIGATION रूल लगाते हैं। मैं यहाँ पे दूध को रेफरेंस मान के चल रहा हूँ, तो मिक्सर फर्स्ट के अंदर दूध का पार्ट कितना है सेवन अनुपात टू में सेवन बाई नाइन हो गया दोस्तों, और वाटर के अंदर तो दोस्तों दूध है ही नहीं, तो यहाँ पे कितना हो गया जीरो। अब आगे देखिए दोस्तों, जो रिजल्टेंट मिक्सर मिला उसके अंदर सात अनुपात तीन है, यानी दस भाग में से सात भाग क्या है दूध, यानी दूध का पार्ट हो गया सेवन बाई टेन। अब आगे देखिए दोस्तों, ALLIGATION रूल के तहत क्या होता है, सबसे पहले इन दोनों का डिफरेंस जो होता है उसको इधर लिखते हैं, यानी seven by ten minus zero कितना हो गया दोस्तों सेवन बाई टेन। और जो इन दोनों का डिफरेंस है दोस्तों उसको इधर लिखते हैं, वो seven by nine minus seven by ten करेंगे, seven by nine minus seven by ten, इसको सोल्व करेंगे दोस्तों तो एलसीएम कितना आ जाएगा नाइन्टी हो गया, और ऊपर हो जाएगा दस इंटू सात कितना हो गया seventy, seventy minus nine into seven हो गया सिक्सटी थ्री, यानी सेवेंटी माइनस सिक्सटी थ्री हो गया दोस्तों सात, तो ऊपर हो जाएगा सात और नीचे हो गया नब्बे।
यानी सेवन बाई नाइन्टी हो गया इधर। अब देखिए दोस्तों, जो ये क्वांटिटी आती है इनका जो अनुपात होता है वो इन दोनों मिक्सर की क्वांटिटी के अनुपात के बराबर होता है, यही alligation रूल होता है। तो अब देखिए एम वन की क्वांटिटी का अनुपात किसके साथ, वाटर की क्वांटिटी के साथ किसके बराबर होगा, seven by ten divide by seven by ninety. तो अब देखिए दोस्तों, यहाँ एम वन कितना है सात सौ उनतीस, हमको पता है शुरू में दिया हुआ है सात सौ उनतीस लीटर है, और वाटर हमने मान लिया दोस्तों एक्स लीटर मिलाया है, वो किसके बराबर होगा, ये सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा, नाइन्टी ऊपर जाएगा दोस्तों, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, और इधर यहाँ पे बचेगा ओनली नाइन। तो सात सौ उनतीस बटा एक्स बराबर नौ हो गया दोस्तों। फर्दर इसकी कैलकुलेशन क्या हो जाएगी, क्रॉस गुणा होने पर एक्स बराबर हो जाएगा दोस्तों सात सौ उनतीस डिवाइड बाई नाइन। अब इसके अंदर नौ का भाग दिया तो सेवेंटी टू में एट बार गया, फिर नाइन में वन टाइम, यानी एक्स बराबर दोस्तों मेरा कितना आ गया एटी वन, यानी एटी वन लीटर वाटर में मिक्स कर रहा हूँ प्रथम मिक्सर के अंदर, ताकि जो नया मिक्सर मिल रहा है उसके अंदर दूध और पानी का अनुपात कितना हो जाए सेवन अनुपात तीन। तो देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हम इक्यासी लीटर पानी मिलाया जा रहा है पहले मिक्सर के अंदर ताकि हमको रिजल्टेंट मिक्सर मिल जाए सात अनुपात तीन वाला। ये क्वेश्चन आपको खुद से सोल्व करना है दोस्तों, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये क्वेश्चन अभी सोल्व किए गए क्वेश्चन के जैसा ही है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही हो क्वेश्चन को सोल्व करने में तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन कह रहा है 6300 में बी का हिस्सा कितना होगा यदि ए और बी का अनुपात दो अनुपात तीन है, बी और सी का चार अनुपात पाँच और सी और डी का अनुपात तीन अनुपात सात है। तो देखिए फ्रेंड, इस क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले एक छोटा सा कंसेप्ट आपको समझाता हूँ। यदि कोई चार संख्या है ए बी सी डी इस प्रकार से है कि हमें उनका अनुपात निकालना है और उनका कंटिन्यूस अनुपात हमको दे रखा है, जैसे ए अनुपात बी हमको दे रखा है एक्स अनुपात वाई, ठीक इसी प्रकार बी अनुपात सी हमको दे रखा है पी अनुपात क्यू और सी अनुपात डी हमको दे रखा है एम अनुपात एन। तो देखिए दोस्तों इनका जो अपना खुद का अनुपात होगा दोस्तों वो होगा ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। अब ये कैसे कैलकुलेट होगा वो देखिए, जो भी हमको कंटिन्यूस अनुपात दे रखा है उनको इस तरीके से एडजस्ट कर लो। फिर ए के नीचे आएगा दोस्तों इन एक्स पी एम का मल्टीप्लाई, वो लिख दो एक्स पी एम। उसके बाद बी के नीचे आएगा दोस्तों एम पी और वाई का मल्टीप्लाई, यानी एम से ऊपर जाना है फिर वाई की तरफ जाना है, तो ये होगा बी का कितना हो जाएगा एम पी वाई। उसके बाद देखिए दोस्तों सी का होगा वाई से क्यू आना है, क्यू से एम जाना है, यानी सी का अनुपात हो जाएगा वाई क्यू एम और डी का हो जाएगा दोस्तों यही सीधा वाई क्यू एन।
तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट दोस्तों, कई एग्जाम में ये बहुत ही बार पूछा गया है क्वेश्चन, तो ये ट्रिक आपको याद रखनी है। आपको कुछ नहीं करना, उनका जो कंटिन्यूस रेशियो दे रखा है उनको इस तरह से सेट कर दो, और ए का क्या हो जाएगा, सीधी पहला कॉलम सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा, और डी का सबसे लास्ट वाला कॉलम सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा, और जो बी है वो होगा एम से पी जाएंगे, फिर पी से वाई जाएंगे, और सी होगा वाई से क्यू आएंगे और क्यू से एम जाएंगे। तो ये आपको याद रखना है। इसी प्रकार दोस्तों यदि वो तीन संख्याएं दे रखी हो, जैसे ए बी और सी, और उनका कंटिन्यूस अनुपात दे रखा है, जैसे ए अनुपात बी दे रखा हमको एक्स अनुपात वाई, और बी अनुपात सी दे रखा हमको पी अनुपात क्यू। तो इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करेंगे, जो इनका सीधा सीधा अनुपात होगा ए अनुपात बी अनुपात सी, वो कैसे होगा, ए के लिए तो ये सीधा कॉलम मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी एक्स इंटू पी यानी क्या हो जाएगा पी एक्स हो जाएगा, और बी के लिए क्या होगा दोस्तों, पी और वाई का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो गया पी वाई, और सी के लिए ये कॉलम सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा वाई क्यू। तो दोस्तों ये कंसेप्ट आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा गया है, ये रेशियो और प्रोपोर्शन का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। तो अब देखिए दोस्तों हम इस क्वेश्चन को हल करते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है, लिख दो आप इसको, ए अनुपात बी कितना है दोस्तों, दो अनुपात तीन, और बी अनुपात सी है दोस्तों चार अनुपात पाँच, और सी अनुपात डी है फ्रेंड वो है तीन अनुपात सात। तो ए बी अनुपात सी अनुपात डी कितना हो जाएगा फ्रेंड, ए के लिए तो ये कॉलम सीधा मल्टीप्लाई होगा, four into two eight, eight दिया चौबीस, ये चौबीस आ गया। उसके बाद बी के लिए क्या, पहले तीन से चार जाएंगे, चार से इधर तीन जाएंगे, यानी चार तीन बारह, बारह तीन छत्तीस, और फिर सी के लिए तीन से पाँच आएंगे, पाँच से तीन जाएंगे, यानी पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, और फिर अगेन डी के लिए ये कॉलम पूरा मल्टीप्लाई होगा, फाइव थ्री मल्टीप्लाई कितना होगा, पंद्रह पंद्रह सत्तर एक सौ पाँच दोस्तों। अब देखिए दोस्तों इन सब में तीन का भाग जा रहा है, चौबीस में कितनी बार जा रहा है, आठ बार जा रहा है, तो आठ लिख दिया। फिर छत्तीस में बारह बार जा रहा है, पंद्रह में पैंतालीस में पंद्रह बार जा रहा है, और एक सौ पाँच में देखिए दोस्तों ये जा रहा है पैंतीस बार। ठीक है दोस्तों, तो ए बी सी डी का अनुपात कितना होगा, आठ अनुपात बारह अनुपात पंद्रह अनुपात पैंतीस। तो अब देखिए दोस्तों इन सब के अनुपातों का योग कितना हो रहा है, देखिए पैंतीस और पंद्रह कितने हो गए, पचास, पचास और बारह और आठ बीस, बीस और पचास हो गए दोस्तों सत्तर। यानी ए बी सी डी के अनुपात दे रखे हैं आठ अनुपात बारह अनुपात पंद्रह अनुपात पैंतीस, और इनके अनुपातों का योग दे रखा है सत्रह। तो अब देखिए दोस्तों बी का हिस्सेदारी निकालनी हो तो कैसे निकालेंगे, बी का अनुपात संख्या यानी बी के रेफरेंस की अनुपात संख्या और इन सभी के अनुपातों का योग का डिवाइड करके छः हज़ार तीन सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे बी के अनुपात संख्या कितनी है भैया, बारह है। तो देखिए बी का हिस्सा निकालते हैं, तो बी का हिस्सा हो जाएगा फ्रेंड छः हज़ार तीन सौ मल्टीप्लाई बाई बी का अनुपात, बी का अनुपात कितना है बारह डिवाइड बाई इनके अनुपातों का योग कितना हो गया दोस्तों सत्तर। अब देखिए जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, सात का एक बार गया, इधर कितनी बार गया नौ बार गया, जीरो आ गया। बी इज इक्वल टू हो जाएगा दोस्तों ninety multiply by twelve, B is equal to हो गया दोस्तों वन जीरो एट जीरो, यानी एक हज़ार अस्सी रुपये हिस्सा होगा बी का छः हज़ार तीन सौ में। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन है एक हज़ार अस्सी का ऑप्शन ए, यानी इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए, बी का हिस्सा छः हज़ार तीन सौ में एक हज़ार अस्सी रुपये होगा।
इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। ये क्वेश्चन आपको खुद से अभी सोल्व करना है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। ये अभी पिछले क्वेश्चन की तरह ही सेम है। आपको किसी भी प्रकार की क्वेश्चन सोल्व करने में दिक्कत आ रही हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, आपकी समस्या का समाधान किया जाएगा दोस्तों। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़, हम आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।